Modi Sarkar के खिलाफ विपक्षी एकता की कोशिशें चल रही हैं और इसमें लगातार तेजी आती दिख रही है। जो दल अब तक अपनी अलग राह पकड़े हुए थे, अब वो भी विपक्षी गठबंधन की बातें करते दिख रहे हैं और इसमें एनसीपी चीफ शरद पवार महत्वपूर्ण रोल प्ले कर रहे हैं। इस बीच आज दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal मुंबई में शरद पवार से मिलने के लिए पहुंचे थे। तो मुलाकात में क्या कहा केजरीवाल ने, जिससे परेशानी में दिख रही है Modi Sarkar, देखते हैं ये रिपोर्ट। Modi Sarkar के खिलाफ अब विपक्ष की मजबूत लामबंदी दिखाई देने लगी है। अब तक Congress से दूरी दिखा रहे Arvind Kejriwal राहुल और सोनिया गांधी से मुलाकात का समय मांग रहे हैं। केजरीवाल को भी समझ में आ चुका है कि बिना Congress की मदद के वो बीजेपी का सामना नहीं कर पाएंगे। ऐसे में नजरें Congress पर टिकी हुई हैं कि क्या वो केजरीवाल की मदद करेगी। वैसे इस बात के संकेत राहुल खड़गे के साथ नीतीश कुमार की मुलाकात में भी मिल रहे थे कि दिल्ली के अधिकारों को लेकर जो विधेयक संसद में लाया जाएगा, Congress उसका विरोध कर सकती है। Congress ने अपने पत्ते नहीं खोले थे, केजरीवाल को Congress की जरूरत थी। वैसे वो दूसरे राजनीतिक दलों के साथ भी मुलाकात कर रहे थे, लेकिन जब शरद पवार से मिलने के लिए केजरीवाल पहुंचे तो उनके सुर बदल चुके थे। पवार के साथ मुलाकात कर संयुक्त प्रेस वार्ता में केजरीवाल ने कहा, मैं Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge और Rahul Gandhi से मिलने के लिए समय मांगूंगा और समय मिलते ही मुलाकात करूंगा। साफ है केजरीवाल को भी विपक्षी मोर्चा और Congress की ताकत का एहसास हो गया है और खासतौर पर Rahul Gandhi की बढ़ती लोकप्रियता और Congress की ताकत के आगे केजरीवाल झुकते दिख रहे हैं। दरअसल केजरीवाल को इस समय केंद्र के अध्यादेश, जिसमें दिल्ली में अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार एलजी को दिया गया है, उस बिल को राज्यसभा में रोकने के लिए Congress की जरूरत है। और शरद पवार ने इस मामले में केजरीवाल को राय दी कि पहले वो Congress नेताओं से मुलाकात करें, तभी बात आगे बढ़ पाएगी। वैसे पवार की ओर से जरूर केजरीवाल को आश्वासन दिया गया है कि बिल पर वोटिंग के समय वो आपका साथ देंगे, साथ ही आपके समर्थन में दूसरे दलों से भी बात करेंगे। db live ki report.